तो देखा आपने ये radiation कितने strong होते हैं और इनका radius कम से कम 2-3 feet का होता है छोटे बच्चे, pregnant women's और बिमार लोगों के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है इसलिए तो डॉक्टर हमें जब हम बिमार होते हैं तब इन mobile phones और laptop से दूर रहने की सला देते हैं अब हम इन gadgets को use करना छोड़ तो नहीं सकते हैं पर कुछ precautions तो जरूर ही ले सकते हैं जैसे mobile और laptops को charge करते वक्त तो बिल्खुल ही use ना करें रात को सोते वक्त इन devices को अपने शरीर से कम से कम 2-3 feet दूर रखें 18 साल से कम के बच्चे और pregnant women इन devices को सिर्फ जरुरत पढ़ने पर ही use करें mobile use करते वक्त हमेशा earphones का इस्तमाल करें कई सारे phones के user manual में यह तक लिका है कि use this device 6-8 inches away from your body laptops को कभी भी अपने lap पर या body के पास रख कर use ना करें मैं मेरे एक client के गर radiation test के लिए गया था और वहां मैंने क्या देखा कि उनकी 16 साल की बेटी बेड पर सोते हुए laptop को अपने chest पर रख कर use कर रही है no doubt पिछले कुछ सालों में cancer और heart attack के cases तीन गुना क्यू बढ़ गए है और radiation इसका एक मुख्य कारण है research ने भी ये प्रूव किया है कि इन gadgets को अगर हम 10 से 15 minute अपने body से connected रखते हैं तो वहां का temperature कम से कम 2 degree बढ़ जाता है मैंने कई सारे radiation awareness programs किये हैं और जहां कहीं पर भी मैं जाता हूँ हर जगा पर parents की यही complaint होती है कि हमारे बच्चे हमारी सुनते नहीं और पूरा-पूरा दिन mobiles और laptop पे लगे रहते हैं तब मेरा उनको एक ही answer होता है कि जब तक वो लोग यह radiation को देखेंगे नहीं तब तक समझेंगे नहीं मैं बस इतना ही चाता हूँ कि जो लोग पूरा-पूरा दिन mobile पर लगे रहते हैं mobile phones को अपने तक्ये के नीचे रखकर सोते हैं और laptops को अपने lap पर या अपने body पर रखकर use करते हैं वो बस यह video देखे और अपने आपको और आने वाली generation को इन खतरनाक radiation से बचा सके तो please इस video को इतना share कीजिए कि हमारे देश का हर व्यक्ति इसे देखे और alert हो जाए Thank you and goodbye